हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे NZ versus IND Dream11 stats plus info, यानी कि न्यूजीलैंड वर्सेस इंडिया के बीच में जो आज मैच खेले जाता दिखेगा। ओडीआई सीरीज का फर्स्ट मैच है दोस्तों। सीरीज स्टार्ट हो रही है वनडे की। International T twenty series India one zero से जीता। इनफैक्ट उसे आप टू वन भी कह सकते हो। इनफैक्ट टू वन नहीं कहना चाहिए, लेकिन क्यों मैं कह रहा हूँ वन ज़ीरो से जीता, या आप टू वन भी कह सकते हो। पहले मैच में बारिश आ गई, दूसरे मैच में आपको पता है इंडिया जीता, अगला टाई गया। तो अगर आप दोनों को भी एक एक अंक दे दो तो टू वन हो गई। वैसे उस सीरीज़ को वन ज़ीरो ही कहेंगे और भारत ने वो सीरीज़ जीती। अब ओडीआई में भी कुछ ऐसा उम्मीद कर रहा हूँ, लेकिन वनडे में न्यूजीलैंड को न्यूजीलैंड के घर पे हराना आसान काम नहीं है। अभी बेस्ट टीम चल रही है न्यूजीलैंड और आपके उनके जो फास्ट बॉलर्स हैं गेम चेंजर मिलने वाले हैं। आपको ये बताना चाहूँगा दोस्तों, हमारे टेलीग्राम में दो लाख बाईस हज़ार लोग जुड़ चुके हैं। यदि आप उनमें आते हैं तो बहुत बढ़िया, यदि नहीं आते लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है टेलीग्राम का, हमारा वेरीफाइड चैनल है, आपने ज़रूर जुड़ जाना है। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है। वेन्यू रहेगा Eden Park Auckland. Eden Park Auckland world का सबसे स्मॉल स्टेडियम भी आप कह सकते हो। ये एक्चुअली एक रग्बी ग्राउंड भी है। आपको सामने की बाउंड्री बहुत छोटी दिखती है, ये भी अगर आप बाउंड्री देखो ना पीछे की बहुत छोटी दिखती है। तो सूर्य कुमार यादव जैसा प्लेयर जो 360 डिग्री शॉट्स खेल सकता है, स्ट्रेट बाउंड्रीज जो अच्छी हिट करता है, वैसे प्लेयर आपके लिए अच्छे होने वाले हैं। शॉर्ट बाउंड्रीज का फ़ायदा उठा सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो आज का दिन है उसमें बहुत बारिश हुई है यहाँ पे, और कल के दिन में जिस दिन मैच है, जिस टाइम पे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अभी मैच से लगभग बारह घंटे पहले रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। शाम के सात बजे हैं अभी, और जबकि सुबह के सात बजे ये आपको मैच देखने को मिलने वाला है इंडिया टाइम अनुसार। तो भाई अभी तो बारिश हो रही थी, लेकिन कल के दिन बारिश नहीं होनी चाहिए मैच टाइम पे। बट आपको बता दूं स्विंगिंग कंडीशन एक्सपेक्टेड है, सो मूवमेंट मिलेगी, स्विंग बॉलर्स अच्छा कर सकते हैं, और साथ में बल्लेबाजों पे ध्यान दो क्योंकि बाउंड्री अच्छी है। टॉप ऑर्डर के प्लेयर ही बेस्ट हैं, आपको पता है दोनों टीम में शिखर धवन, शुभमन गिल, लेकिन शायद ड्रॉप करना, रिस्क लेना वर्क कर सकता है। स्विंग बहुत होने वाली है शुरुआत में। इस वेन्यू पे जो रिसेंटली ओडीआईज हुए हैं, न्यूजीलैंड इंडिया ने 250 और 270 का एक मैच खेला जिसमें न्यूजीलैंड जीता था 18 में से 11 विकेटें फास्ट को, 4 स्पिन को। न्यूजीलैंड ने यहाँ साउथ अफ्रीका के सामने लॉस फेस करी थी, 14 में से एट एट फास्ट को, 4 स्पिन को विकेट, और ऑस्ट्रेलिया को हराया था 19 में से 15 फास्ट को विकेट। टोटल 51 में 34 विकेटें फास्ट को हैं, ठीक है। रन्स भी बने हैं, आप देख सकते हो, इस मैच में नहीं बने थे। हेड टू हेड में भारत न्यूजीलैंड के बीच में जब मैचेस हुए, विलियमसन का रिकॉर्ड शानदार है, 25 में से 9 वनडे में इन्होंने अच्छे स्कोर किए हैं। टॉम लेथम का भी रिकॉर्ड बढ़िया है इंडिया के सामने, और एज विकेट कीपर हो सकता है आपको खेलते दिख जाएं। शिखर धवन 12 मैच में 360 है, 3 हाफ सेंचुरीज न्यूजीलैंड के सामने। विकेट वाइज तो टिम साउदी आएंगे ही, इक्कीस मैच में 30 विकेट, यूजी चहल 11 मैच में 20 विकेट। अभी आप देख रहे हो न्यूजीलैंड के प्लेयर्स लगभग सेम स्क्वाड है टी ट्वेंटी जैसा। इस सोडी बस बाहर चले गए हैं, इस सोडी बाहर चले गए और टॉम लेथम अंदर आ गए हैं विकेट कीपर बैट्समैन। मेरे को लगता है कि शायद डिवॉन कॉनवे से ही विकेट कीपिंग करवा ले, हालांकि वनडे में ज़्यादातर ऐसा नहीं हुआ। वनडे में टॉम लेथम को इन्होंने प्रेफरेंस किया, तो हो सकता है फिन एलन बाहर जाए, टॉम लेथम आए। उस केस में बल्लेबाजी क्रम में आपको बदलाव देखने को मिल सकता है। डेरियल मिचेल भी ऊपर आते दिख सकते हैं, या डायरेक्टली टीम चाहे नीशम की जगह टॉम लेथम को खिला सकती है।
ठीक है, मैं आपको कल यहाँ पे बल्लेबाजी क्रम बता दूंगा जो होने वाला होगा मैच में, पक्का में मिल जाएगा, इंटरनेशनल मैच है, दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मैट हेनरी अगर खेलते हैं बहुत बढ़िया रहेंगे, काफ़ी अच्छे बॉलर हैं, विकेट टेकर हैं, प्लस स्टार्टिंग में अच्छा करते हैं, इंडिया के सामने रिकॉर्ड तगड़ा है। लॉकी फर्गसन, एडम मिल्ने, ये दोनों में से मुझे लगता है कोई एक खेलेगा। अगर दोनों खेलते हैं तो मैट हेनरी बाहर बैठेंगे, देखना होगा, जो भी फास्ट बॉलर स्टार्ट में रहेंगे अच्छा कर सकते हैं। न्यूजीलैंड के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो दोस्तों आपको देखने को मिल रहे हैं, इसमें हर एक प्लेयर का आपको रोल देखने को मिल रहा है, हर एक प्लेयर के रोल तो मैं ऊपर दिखा ही चुका हूँ, यहाँ पर स्टैट्स देखने को मिल रहा है। मान लो वनडे में यहाँ विलियमसन 155 मैच, 6296 रन, छियालीस नौ पॉइंट नौ की एवरेज, तेरह शतक, थर्टी नाइन अर्धशतक, सैंतीस विकेट हैं दोस्तों। इसी हिसाब से आप सबके स्टैट्स रीड कर सकते हो। भारत के लिए लगभग सेम स्क्वाड है। One of my favourite young stars, बहुत अच्छी डोमेस्टिक परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं, कुलदीप सेन स्क्वाड से जुड़े हैं, अगर खेल जाएं तो बहुत बढ़िया, अदरवाइज उमरान मलिक का हाई चांस है खेलने के। मोस्ट लाइकली उमरान मलिक खेलेंगे, काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन कुलदीप सेन अगर खेल जाएं, watch out for this guy. इनका रिसेंटली डोमेस्टिक रिकॉर्ड बहुत तगड़ा आ रहा है, पेस भी है, बाउंस भी है, मुझे प्लेयर बहुत बढ़िया लगते हैं। उमरान मलिक के पास पेस ज़्यादा है, लेकिन कुलदीप सेन थोड़ा सा ही पीछे है, बट इनकी लाइन लेंथ में कंट्रोल बहुत अच्छा है। So Kuldeep Sen is actually अगर खेलते हैं डिफरेंशियल का है, ठीक है। बाकी इंडिया के पास बहुत ऑप्शन है यार, हार्दिक पांड्या बाहर गए हैं स्क्वाड से, ठीक है, शुभमन गिल जुड़े हैं, ईशान किशन बाहर गए हैं, तो यहाँ पे ये विकल्प मुझे दिख रहा है जो भारत की टीम में आपको देखने को मिल सकते हैं। वॉशिंगटन सुंदर भी है, अगर टीम चाहे उनको भी मौका दे सकती है। इंडिया के भी फुल स्टैट्स प्लस इन्फो जैसे कि हमने एकदम देखे थे न्यूजीलैंड के, वैसे ही आप इंडिया के भी देख सकते हो। मान लो आपको श्रेयस अय्यर का रिकॉर्ड देखना है, तैंतीस मैच में इनके पास दो शतक बारह अर्धशतक हैं। So out of thirty innings fourteen innings में अपने पचास से ऊपर क्रॉस किया। दिस इज वाई इनकी एवरेज फोर्टी एट है। Shubman Gill has been brilliant, एक शतक तीन अर्धशतक ऑलरेडी हैं। ये कुछ प्लेयर्स हैं जो आपके लिए डिफरेंट और अच्छे बन सकते हैं। मैचअप्स पे आते हैं फटाफट। केन विलियमसन, यूजी चहल, कुलदीप यादव दोनों इंडिया के स्पिनर्स पे आउट हुए हैं, स्पेशली युजवेंद्र चहल पे चार बार। टॉम लेथम की भी सेम कहानी है, ठीक है। जेम्स नीशम यूजी चहल पे आउट है, ठीक है। मिचेल सेंटनर नॉर्मल। इंडिया के बल्लेबाज शिखर धवन टिम साउदी पे दो बार आउट है, एडम मिल पे एक बार, मैट हेनरी पे एक बार। जो मैंने आपको बताया स्विंग स्टार्ट में तंग कर सकती है धवन को। शुभमन गिल मैट हेनरी पे एक बार आउट है, श्रेयस अय्यर नीशम पे और सऊदी पे आउट है, ऋषभ पंत सेंटनर पे एक बार, मिल पे एक बार और शार्दुल ठाकुर नॉर्मली स्टैट्स है। अब पीयूष भाई आपने बाकी प्लेयर के मैचअप्स क्यों नहीं लिखे? वो टी ट्वेंटी के मैचअप्स से ज़्यादा मेरे को लिखने का मतलब नहीं लिखा। ओडीआई में प्लेयर बहुत ही कम खेले हैं आपस में, इसीलिए यही मैचअप्स जो हैं बेस्ट हैं आपके लिए। बाईसेल में हम आते हैं दोस्तों, आप पास बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। मैं सबसे पहले आपको बता दूं, यहाँ नीचे जा रहा हूँ, देखते हैं कि कोई अच्छा विकल्प हमें और मिलता है। तो यहाँ पर ऑप्शंस में सभी का रेट काफ़ी हाई है। मैं शुभमन गिल को थोड़ा सा सेल कर रहा हूँ, ठीक है। स्टार्टिंग में ओवरसीज़ कंडीशन है तो मुश्किल आ सकती है, ठीक है, ओवरकास्ट कंडीशंस होंगे। बाकी यहाँ पे कुलदीप यादव, अर्शदीप, उमरान मलिक को थोड़ा सा सेल करते हैं, ठीक है, थोड़ा सा ही।
बाकी दीपक चाहर अच्छे बाय ऑप्शन है, लेकिन रेट हाई है। शिखर हैं, यही ऑप्शन रखेंगे। अच्छा, जिसने Exchange22 को डाउनलोड नहीं किया, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है दोस्तों। One of my favourite applications, इसे डाउनलोड करते ही फिफ्टी रुपीज़ आपको बोनस मिल जाएगा। केवाईसी कर लोगे तो फिफ्टी रुपीज़ आपको फुल्ली यूजेबल भी खेलने को मिल जाएगा। तगड़ा एप्लीकेशन है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कोड आपके लिए रहेगा फोरकास्ट, और बहुत अच्छी एप्लीकेशन है, मस्ट ट्राई। दोस्तों जब आप अपनी टीम सिलेक्ट करने आओगे, आपको विकेट कीपिंग में Devon Conway, Sanju Samson, Tom Latham, Rishabh Pant मिलेंगे। लग तो यही रहा है कि ओपनिंग पे आपको डिवोन कॉनवे दिखेंगे। हो सकता है हाई चांस कि टॉम लेथम भी एज विकेट कीपर बल्लेबाज खेलते दिख जाए, दोनों लेफ्ट हैंडर हैं। Even Rishabh Pant left hander है, थ्री से फोर डाउन आपको देखने को मिल सकते हैं, ज़्यादातर थ्री डाउन आते हैं, फोर डाउन भी हो सकते हैं। संजू सैमसन को मौका नहीं मिल रहा है, देखते हैं वनडे पे मिलता है कि नहीं। प्लेयर बहुत बढ़िया है लेकिन अभी मौका नहीं मिल रहा। कॉनवे के साथ मैं केवल गया हूँ, मैंने और किसी विकेट कीपर का चयन नहीं किया अपनी टीम में। दोस्तों बल्लेबाजी में बहुत विकल्प है, मैंने पहले बताया ग्राउंड काफ़ी छोटा है ईडन पार्क का। ईडन पार्क के ग्राउंड में आपको आगे की स्ट्रेट की बाउंड्रीज और बैक की बाउंड्रीज, जहां सूर्य कुमार किसी को नहीं छोड़ते, बड़ी मिलती हैं, माफ़ करना छोटी मिलती है, लेकिन शॉर्ट सूर्य से बड़े मिलते हैं। तो सूर्य कुमार यादव को मैं लेकर चल रहा हूँ। विलियमसन I think come back कर ली है, लास्ट टी ट्वेंटी नहीं खेला था, वनडे के लिए आ गए हैं, तब व्यस्त थे थोड़ा पर्सनल लाइफ में, बट अब केन विलियमसन आपको अच्छा करते दिख सकते हैं। वन डाउन पे हैं, बड़े खिलाड़ी हैं, वनडे में थोड़ा टाइम भी ले सकते हैं, जो इनकी नेचुरल गेम है खेल सकते हैं। शिखर धवन आपको ओपनिंग पे मिल जाएंगे, मैं आपको पहले बता चुका हूँ ओवरकास्ट कंडीशंस है, प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन Shikhar Dhawan is highly motivated to perform. उनको पता है टी ट्वेंटी में सिलेक्ट नहीं हुए थे, वनडे में होना चाहते हैं वर्ल्ड कप के लिए। ग्लेन फिलिप्स मिडल ऑर्डर में दिख जाएंगे न्यूजीलैंड की तरफ से, बढ़िया प्लेयर हैं, वेरी गुड एथलीट, जरूर ट्राई कर सकते हो। श्रेयस अय्यर आपको वन से टू डाउन दिखेंगे, वैसे टी ट्वेंटी में टू डाउन आ रहे थे, वनडे में वन डाउन एक्सपेक्ट करूंगा, सूर्या को मैं टू डाउन एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। शुभमन गिल ओपनिंग पे हैं, ये भी तगड़े प्लेयर हैं, न्यूजीलैंड में खेलने का एक्सपीरियंस भी अच्छा है, क्यों अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप में खेले थे यहीं पे, ठीक है, और बढ़िया स्कोरिंग भी करी थी वहाँ से इंडिया के लिए इन्होंने। Daryl Mitchell technically sound middle order में आएंगे। बाकी फिन एलन है, ओपनिंग पे आते भी हैं तो भी मैं उतना नहीं लेने की कोशिश कर रहा क्योंकि विकल्प बहुत हैं, मैं मना नहीं कर रहा आपको, लेकिन बहुत विकल्प हैं। ये दो बल्लेबाज मैं अभी लेके चला हूँ, मैं आगे को चल रहा हूँ, देखते हैं एंड में हमें कौन सा बल्लेबाज चाहिए, ठीक है। ऑलराउंडर्स में दोस्तों मुझे अच्छे स्विंग बॉलर्स भी चाहिए और ऐसे प्लेयर जो मुझे रन्स दे सकें। शार्दुल ठाकुर वो प्लेयर मुझे दिख रहे हैं जो एक क्वालिटी ऑलराउंडर का काम कर सकते हैं। सैंटनर बढ़िया है, left hand batsman, left arm orthodox ले सकते हो, मैंने अभी नहीं लिया। दीपक हुडा ऑफ ब्रेक प्लस बल्लेबाजी ले सकते हो, मैंने अभी नहीं लिया। मिचेल ब्रेसवेल को मैं ले रहा हूँ जो कि ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी करते हैं और आपको लेफ्ट हैंड बल्लेबाजी भी दे देते हैं, ठीक है, अच्छा रोल इनका रहता है, इसलिए मैं मिचेल ब्रेसवेल को लेके चल रहा हूँ। नीशम को ज़्यादा रोल मिल नहीं रहा बल्ले गेंद दोनों से, ठीक है। वॉशिंगटन सुंदर को भी मैं नहीं ले रहा अभी, हालांकि प्लेयर अच्छे हैं, अगर खेलते हैं हम सोच विचार करेंगे। शहबाज अहमद के कमी चांस है खेलने के।
बॉलिंग पे आते हैं, यहाँ मुझे अच्छे प्लेयर चाहिए। टिम साउदी स्विंग करते हैं, अर्शदीप स्विंग स्विंग करते हैं, दीपक चाहर फर्स्ट ओवर डालते हैं, swing bowler. By chance Arshdeep Singh को रेस्ट मिल गया तो उनको बाहर कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेग स्पिनर यूजी चहल को भी मैंने रखा है, ग्राउंड छोटा है तब भी, क्यों? क्योंकि भाई विकेट टेकर होते हैं लेग स्पिनर, ठीक है। हालांकि इस ग्राउंड में मिसिट्स भी जा सकती है बाहर, लेकिन स्क्वायर बाउंड्रीज ठीक ठाक साइज है, सामने की और पीछे की बाउंड्री बहुत छोटी है। अब मेरा मन बहुत है मैट हेनरी को लेने का, लेकिन मैं डाउटफुल हूँ खेलेंगे कि नहीं। इनमें से लॉकी फर्गसन में से हम देख लेंगे किसको बाद में लेना है। हमारे पास अब दो यहाँ पे ऑप्शंस बच रही हैं, एक बॉलर को भी रख सकते हैं, एक ऑलराउंडर सेंटनर को रख सकते हैं या बल्लेबाज को। मैंने फिलहाल शिखर धवन का अपनी टीम में चयन किया है और ग्लेन फिलिप्स का चयन किया है। ये मेरी फिलहाल टीम है, लेकिन मैं चेंजेस कर सकता हूँ, मैं आपको पहले बता देता हूँ। मैंने क्यों ग्लेन फिलिप्स को लिया है दोस्तों, देखो फॉर्म में ये अभी न्यूजीलैंड के कैलेंडर ईयर में बेस्ट प्लेयर चल रहे हैं, प्लस बहुत अच्छे एथलीट हैं, कहीं ना कहीं कैचेस भी लेते हैं। शिखर धवन भी कैचेस तो लेते ही हैं और ओपनिंग पे इंडिया के लिए रिलायबल है। लेकिन अगर आपको यहाँ चेंज करना है यार, ग्लेन फिलिप्स की जगह आपको एक बॉलर लेना है, हो सकता है मैं अपनी डिफरेंशियल मूव यहाँ करूँ, अगर मैट हेनरी खेल जाएँ तो मैं सीधा सीधा मैट हेनरी को पिक कर सकता हूँ। फिलहाल मेरी ये टीम है, ठीक है, लेकिन मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, अगर ऐसा कोई चेंज हो जाए मेरी टीम में हैरान मत होना, ऐसा चेंज मैं कर सकता हूँ क्योंकि ओवरकास्ट कंडीशंस एक्सपेक्टेड हैं और ये हिस्ट्री रही है, जब जब न्यूजीलैंड ने इंडिया को हराया है उनका ओपनिंग एक दो जो ओवर करने वाला बॉलर होता है वो तीन चार विकेट ले जाता है, ठीक है। अब सीवीसी की मैं बात अगर करूं, मैंने अपनी कप्तानी दी है यहाँ केन विलियमसन को, वाइस कैप्टनसी के ऑप्शंस आपको बता दूं डीमोन कॉनवे हैं, ठीक है, सूर्य कुमार यादव हैं और बाकी आप ऑलराउंडर्स के साथ भी जा सकते हो। मैंने फिलहाल अपना वाइस कैप्टन दीपक चाहर को किया है, थोड़ा सा आप कह सकते हो डिफरेंट मूव है, लेकिन कप्तानी मेरी विलियमसन, वाइस कैप्टनसी मैंने दीपक चाहर को दिया। आप अपने हिसाब से दोस्तों जो चाहो चेंजेस कर सकते हो अपनी टीम में। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के थ्रू आपको कुछ सिखा पाया। लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करके रखें चैनल पे। जो लोग टेलीग्राम में नहीं जुड़े, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ज़रूर जुड़ जाएं।